हेलो दोस्तों, नमस्ते, राम राम। मैं हूं अमित चौधरी, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Amit sir GK में। तो आज हम हिस्ट्री का एट्थ चैप्टर करेंगे, क्लास सिक्स चल रही है अभी। बहुत जोरदार से आपको समझ में आ रही होंगी हर क्लास के हर चौप हर चैप्टर को मैं ऐसा एनालिसिस करता चल रहा हूं कि दोबारा बच्चे को देखने की जरूरत नहीं पड़े, ठीक है, क्योंकि काफ़ी सिलेबस है आपके अंतर्गत सिक्स टू टेंथ क्लास तक के सारे चैप्टर मैं कराने जा रहा हूं आपको, ठीक है। इसके बाद फिर प्रॉपर तरीके से कंटेंट लूंगा और तब आपको समझाऊंगा, ठीक है। आशा करता हूँ सारी चीज़ें समझ में आ रही होंगी। पहले मैं क्लास करवाता हूँ, फिर उसके बाद क्वेश्चन करवाता हूँ, ताकि बच्चे को मेरे मेरे इन चैप्टरों से बंधा रहे और इस चैप्टर बंद बंद कर उनके साथ क्वेश्चन जो मैं करवा रहा हूँ वो भी याद रहें, ठीक है। बहुत से तो ऐसे होते हैं कि क्लास करवाई बात खत्म, पेपर आने पर क्वेश्चन कराते हैं। मैं यहाँ पर अपना कंटेंट ऑन यूट्यूब पर आपको सिर्फ यूट्यूब पर क्लास करवाऊंगा, फिर क्वेश्चन करवाऊंगा, ठीक है। उस टाइम भी करवाऊंगा जिस टाइम आपके पेपर होंगे, ठीक है। तो सीधा चलते हैं अपनी स्लाइड पर, आपके सामने स्लाइड है। हम्म। <clears throat> आज हम क्या सीखेंगे? अशोक महान, Ashoka the great, Ashok महाराजा जो थे उनके बारे में जानेंगे। सम्राट अपने समय के बहुत तगड़े सम्राट थे, ठीक है, इनके बारे में आज जानेंगे हम, ठीक है। आज राज्य और साम्राज्य के बारे में जानेंगे, मौर्य साम्राज्य क्या था, सम्राट अशोक के बारे में जानेंगे, कलिंग के युद्ध में थोड़ा पढ़ेंगे, अशोक की विरासत कौन कौन सी थी, ये सारी चीजें आज हम चैप्टर एट्थ में जानेंगे, ठीक है। तो पढ़ते हैं मौर्य साम्राज्य क्या था। मौर्य साम्राज्य सही से और ध्यानपूर्वक सुनते रहना, ठीक है। लगभग तेईस सौ वर्ष पहले चंद्रगुप्त मौर्य ने मौर्य साम्राज्य की स्थापना की। मौर्य साम्राज्य का काल तीन सौ बाईस ईस्वी से एक सौ पिचासी ईस्वी तक रहा है, ठीक है। चाणक्य नाम के एक ब्राह्मण की मदद से चंद्रगुप्ता मौर्य ने मौर्य साम्राज्य की नींव रखी थी। चाणक्य कौन है? ये कौटिल्य एक ब्राह्मण वर्ग है, जिनको कौटिल्य जो चाणक्य के आप रणनीति राजनीति सुनते हो ना, जो विचार सुनते हो कहीं कहीं, जब कहीं भी आप देखते हो तो ऐसा करके दिखाया जाता है, तीन उसके त्रिकुंड से होते हैं, वही चाणक्य की बात हो रही है यहाँ पर। चाणक्य ने अपनी पुस्तक अर्थशास्त्र में राजनीतिक, ये ये इंपॉर्टेंट है कि किसने अर्थशास्त्र को लिखा, चाणक्य ने। राजनीति में शासन के बारे में बहुत रोचक और सटीक बातें लिखी हुई हैं। मौर्य साम्राज्य की शुरुआत मगध से हुई थी, धीरे धीरे भारत के विभिन्न भागों में फैल गया। अपने समय का यह सबसे बड़ा साम्राज्य था। कौन सा? जो मौर्य मौर्य के अंदर था, ठीक है, मौर्य साम्राज्य जो था भारत के इतिहास में यह आज तक का सबसे बड़ा साम्राज्य रहा है। ये पूछ भी लेगा आपको, भारत के इतिहास में किस वंश का साम्राज्य सबसे बड़ा था, तो वो आपका मौर्य साम्राज्य था। ये देख सकते हैं आप कहाँ से कहाँ तक यह फैला था, ठीक है, ये मौर्य साम्राज्य ही था, ठीक है। अब पढ़ते हैं चंद्रगुप्त के उत्तराधिकारी के बारे में जानते हैं, ठीक है। सक्सेसर ऑफ चंद्रगुप्ता, चंद्रगुप्त के बाद उसका पुत्र बिंबिसार था। ये मैंने पढ़ाया भी है पिछले चैप्टर में के बिंबिसार नाम आएगा आगे चल के। उसके बाद बिंबिसार का पुत्र अशोक राजा बना था, देख लेना, ठीक है। पूछ सकता है कि अशोक के पिताजी के नाम क्या था, बिंबिसार के बेटे का नाम क्या था, उल्टा सीधे करके पूछ सकता है। तो अशोक के पिताजी का नाम है बिंबिसार। मौर्य साम्राज्य के सबसे महान राजा चंद्रगुप्त, बिंबिसार, अशोक का नाम आता है। ठीक है, चंद्रगुप्त क्योंकि इन्होंने इसको बसाया था मौर्य वंश को। राजधानी के बारे में पढ़ते हैं। मौर्य साम्राज्य की राजधानी पाटलिपुत्र थी। पूछ सकता है आपको कि सबसे पहली राजधानी कौन सी थी। इसे अब पटना के नाम से जाना जाता है। इस साम्राज्य के अंदर कई अन्य महत्वपूर्ण शहर आते थे, जैसे कि तक्षशिला, उज्जैन, मथुरा। ठीक है, इंपॉर्टेंट है, इन चीजों को मैं चैप्टर में मैं बता दूंगा आपको कहाँ से कौन सी चीज ऐड है या कहाँ पर कौन सी चीज स्थित है। ये शहर व्यापार के महत्वपूर्ण केंद्र थे उस समय के। ठीक है, कौन से? मथुरा, उज्जैन और तक्षशिला। ठीक, <clears throat> शहरों में मुख्य रूप से व्यापारी वर्ग के लोग रहते थे। ठीक है, किसान और जो गडरिये गांव में रहते थे, आखेटक और संग्रह मध्य भारत के जंगलों में रहते थे। यह साम्राज्य इतना बड़ा था कि विभिन्न भागों में लोग विभिन्न भाषाएं बोलते थे। ठीक है, विभिन्न भागों में। राजधानी का शासन क्या था उसके बारे में जान लेते हैं। ठीक है, राजधानी का शासन सम्राट के सीधे नियंत्रण में होता था। सम्राट कौन? राजा के। ठीक है, कर वसूलने के अधिकार होते थे किसको? राजा को। किसान, गडरियों, व्यापारियों, शिल्पकारों को कर देना पड़ता था। यहाँ पर पूछ लेगा वो डाल करके किन किन के मौर्य वंश के अंतर्गत जो राजधानी शासन था उसमें किन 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 से कर लिए जाते, जो टैक्स होता वो लिया जाता था, किसानों से, गडरियों से, व्यापारियों से या इनमें से सभी, ऐसा पूछ लेगा वो क्वेश्चन। ठीक है मेरे भाई, नेक्स्ट स्लाइड पर चलते हैं। नियमों का उल्लंघन करने वाले को सजा दी जाती थी, कई अधिकारियों को वेतन मिलता था। सम्राट और अधिकारियों के बीच संदेश के आदान प्रदान का काम दूतों द्वारा होता था। किनके द्वारा? दूतों के द्वारा। अधिकारियों पर जासूस की मदद में निगरानी रखी थी, देख लो। इन सब पर राजा अपनी नजर रखता था। इस काम में राजा के नजदीकी संबंधी वरिष्ठ मंत्री राजा को मदद करते थे, थे। प्रांतों का शासन, ठीक है, अन्य क्षेत्रों का शासन प्रांतीय राजधानी के नियंत्रण में होता था। ठीक है, जो अन्य क्षेत्र थे उनका जो शासन था वो प्रांतीय <clears throat> राजधानी के नियंत्रण होता था, जैसे कि तक्षशिला थी और उज्जैन थे। इन प्रांतों पर पाटलिपुत्र से सम्राट द्वारा थोड़ा बहुत नियंत्रण रखा जाता था। राजकुमारों को अक्सर प्रांतों के राज्यपाल जो सूबेदार होते थे उनको बना दिया जाता था, वही शासन करते थे और वही जो सम्राट ने भेजा रूल करने के लिए उसको अपने <clears throat> अपने जनपद में रूल को फॉलो करवाते थे लोगों से। ठीक है, राजकुमारों को अक्सर प्रांतों का राज्यपाल सूबेदार बना दिया जाता था, लेकिन हर राज्य के स्थानीय नियमों पर और परंपराओं का पालन किया जाता था। ये मोस्ट इंपोर्टेंट चीज है। अब पढ़ेंगे मैग्नेथीज का वर्णन। ठीक है, मैग्नेथीज क्या है? मैग्नेथीज एक राजदूत था, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है।
और किसके साम्राज्य में आया था, ये सारी चीजें अभी जानेंगे हम। ठीक है, मैग्नेथीज का वर्णन पढ़ेंगे। मैग्नेथीज एक राजदूत था जिसे ग्रीक राजा के सेल्यूकस ने चंद्रगुप्त के दरबार में भेजा था। सारी चीजें इंपॉर्टेंट है। ठीक है, किसने भेजा था, किसके दरबार में भेजा था, कौन भेजा था। ठीक है, मैग्नेथीज ने सम्राट के महत्व को बतलाने वाले रोचक वर्णन किए हैं। उसने पाटलिपुत्र की शानों और शौकत के बारे में भी लिखा है। मैग्नेथीज ने लिखा है कि पाटलिपुत्र एक बड़ा शहर था। ठीक है, इस शहर में लगभग पाँच सौ उनासी बुर्ज और चौसठ चौसठ द्वार है थे। मकान लकड़ी और कच्ची ईंटें से बने थे। देख लो, मोस्ट इंपोर्टेंट है, क्या क्या चीजें बाहर से आए राजदूतों ने हमारे साम्राज्य का वर्णन किया है, हमारे राजाओं के बारे में बताया है। मकान एकम जिले और दो मंजिले के थे। ठीक है, और सम्राट का महल भी लकड़ी और कच्ची ईंटों से बना था। महल में नक्काशीदार पत्थरों सजावट की गई थी। महल के चारों ओर एक खूबसूरत बगीचा था। ठीक है, सॉरी, बगीचों के चारों ओर चिड़ियाओं के लिए बसेरा बना हुआ था। ठीक है मेरे भाई, तो अभी तक समझ में आ चुका होगा जो मैं समझा रहा हूँ। सम्राट अशोक के बारे में पढ़ेंगे। Ashoka ए यूनिक एम्पायर, ठीक है, एम्पीरियर। अशोक कई मायनों में एक अनोखा राजा था। वह एकमात्र ऐसा शासक था जिसने एक युद्ध जीतने के बाद अपने साम्राज्य के विस्तार को परिपाटी समाप्त कर दिया था। वह पहला शासक था जिसने अपनी प्रजा से सीधा संवाद करने की परंपरा की थी। ठीक है, ये नीचे आप देख रहे होगे, इसको मैं PDF सेंड कर दूंगा, आप अशोक के साम्राज्य को देख सकते हो खूब अच्छे तरीके से। ठीक है, कलिंग के युद्ध के बारे में पढ़ लेते हैं। आज के तटीय उड़ीसा के कलिंग के नाम से जाना जाता था। यहाँ मोस्ट इंपोर्टेंट है कि जो कलिंग है उसको पहले आज के प्रेजेंट में किस नाम से जाना जाता है, पहले उड़ीसा को क्या बोलते थे, ये चीजें एग्जामिनर पूछ सकता है आपसे। ठीक है, अपने साम्राज्य का विस्तार करने की मंशा से अशोक ने कलिंग का आक्रमण किया और युद्ध में विजयी हुआ। उस युद्ध में एक लाख से अधिक लोग मारे गए थे, उससे भी अधिक लोग बंदी बनाए गए थे और बड़ी भारी संख्या में लोग बुरी तरह से प्रभावित हुए थे। ठीक है, उस हादसे को देखकर अशोक स्तंभ रह गया। इतने बड़े पैमाने पर होने वाली खून खराबे को देखकर अशोक का दिल पिघल गया और उसने अशोक का धम्म प्राप्त किया। ठीक है, अशोक का धम्म, ये मोस्ट इंपोर्टेंट चीज है, ये युद्ध है जो मैंने आपको दिखाया है। ठीक है, अब नेक्स्ट पढ़ेंगे। कलिंग के युद्ध के बाद अशोक पर बौद्ध के उपदेशों का गहरा उपदेश प्रभाव पड़ा। बौद्ध के, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है कि बुद्ध के उपदेश हैं, जैन के उपदेश थे, तो बुद्ध के उपदेश को, उपदेशों का गहरा प्रभाव पड़ा किस पर? अशोक जी पर। अशोक ने एक नए धम्म धर्म को अपना लिया जो उस जमाने के हिसाब से क्रांतिकारी था। अशोक के धम्म में भगवान की पूजा का कोई स्थान नहीं था और न ही उसमें कोई रीति रिवाज या फिर बलि का प्रावधान था। यदि हम आज के दृष्टिकोण से देखें तो अशोक के धर्म में धर्मनिरपेक्षता की बात थी। धर्मनिरपेक्षता का मतलब होता है कि सभी धर्मों को समान भाव से देखना। ये सभी चीजें मोस्ट इंपोर्टेंट थी। ठीक है, अशोक ने अपनी प्रजा से संवाद के लिए संदेशों और अभिलेखों का सहारा लिया। उसने लोगों से कहा कि अन्य धर्मों की इज्जत करें। उन्होंने लोगों को बिना मतलब रीति रिवाजों से दूर रहने को कहा गया। ठीक है, ये सारी चीज़ें सिंपल लैंग्वेज मैंने लिख रख, लिख रखी है, अभी भी समझ में नहीं आई तो दोबारा क्लास देख लेना। ठीक है, उस समय के अधिकतर अभिलेख ब्राह्मी लिपि में, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है। ठीक है, प्राकृत लिपि में आपके बौद्ध जैन के थे। अब जो ये काल चल रहा है मौर्य जो साम्राज्य के बारे में, उसमें कौन सी अभिलेख थे? वो ब्राह्मी लिपि थी, मोस्ट इंपोर्टेंट है, प्राकृत भाषा में लिखे गए थे। अब यहाँ कुछ स्थानों पर वहाँ की स्थानीय भाषा में अभिलेख लिखे गए थे। आज के अफगानिस्तान, पाकिस्तान में अरबी अभिलेख भी लिखवाए गए थे। ठीक है मेरे भाई, ये कुछ नीचे दिख रहे हैं आपको। ठीक है, अरबी भाषा है, देवनागरी है, बांग्ला है, सारी चीजें आपको नीचे देखने को मिल रही हैं। ठीक है, अशोक की विरासत के बारे में पढ़ेंगे हम थोड़ा सा। विरासत क्या है? अशोक ने अपने पीछे एक संपन्न विरासत छोड़ी, उसके कई सिद्धांतों पर अनुसरण आज भी होता है। ठीक है, हमारे कई राष्ट्रीय प्रतीक अशोक के काल में लिए गए हैं। राष्ट्रीय चिन्ह का सारनाथ के अशोक स्तंभ से लिया गया है। देख लो यहाँ से क्वेश्चन आया है। ठीक है, कि सारनाथ के स्तंभ से क्या लेगा अशोक स्तंभ। ठीक है, हमारे राष्ट्रीय ध्वज में जो चक्र है, ठीक है, जो चक्र है हमारे राष्ट्रीय ध्वज में, जो जिसमें चौबीस तिलियाँ सी हैं, वो जो है वो कहाँ से लेगा? अशोक, अशोक की। हमारे राष्ट्रीय ध्वज में जो चक्र है उसे अशोक के शासन के कई स्थानों पर इस्तेमाल किया गया था। अशोक द्वारा जारी किए गए सिक्कों में से एक चक्र बने थे। नेक्स्ट चलते हैं। हाँ, इसी के साथ ये थोड़ी क्लास जो थी मेरी टॉपिक वाइज जो भी मैंने दी है तो वो सारे समाप्त हो चुके हैं। आ-, आशा करता हूँ सारी चीज़ें क्लियर होती चली होंगी। तो अब हम क्वेश्चन करेंगे। ठीक है, और जैसा कि मैं अपने वादे से टल परे नहीं हटता, पहले क्लास फिर क्वेश्चन आपके सामने होते हैं। पहला क्वेश्चन, अशोक ने युद्ध को किस युद्ध के बाद त्याग दिया था? अशोक ने युद्ध को किस युद्ध के बाद त्याग दिया था? वो था कलिंग का युद्ध। चौसर के युद्ध नहीं, दोनों नहीं। ठीक है, तो कलिंग का युद्ध। कलिंग किस राज्य में है? उत्तर प्रदेश में, मध्य प्रदेश में, उड़ीसा में, महाराष्ट्र में। अब सिंपल सी बात है, मैंने बताया भी है, उड़ीसा में। अशोक ने किस धर्म का पालन करने को कहा था? धम्म को। ठीक है, ये सारी चीजें जिस बच्चे ने क्लास ली है तुरंत जवाब झटके से जवाब दे रहा होगा। मौर्य वंश का प्रमुख राजा कौन था? चंद्रगुप्त था, बिंदुसार था, अशोक था या उपरोक्त सभी इनमें से। अब मौर्य वंश का प्रमुख सबसे पहला जिसने नींव रखी तो वो थे आपके चंद्रगुप्त मौर्य जी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, दक्षिण भारत में 220 से 1800 साल पूर्व तक किस वंश के शासक रहे थे? अब यहाँ से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ से पूछा है कि 220 से लेकर के 1800 साल में, और वो भी दक्षिण भारत में नीचे की तरफ, ठीक है, यहाँ पर, यहाँ पर, ठीक है, चोलों के, ठीक है, चेरों के, पांड्यों के, उपरोक्त सभी। उपरोक्त सभी इज द राइट आंसर इसका। ठीक है मेरे भाई, चंद्रगुप्त मौर्य के समय किस यूनानी राजा का राजदूत मैग्नेथिस बाहर आता है, ये देख लो, पूछ लिया ना। Seleucus, Porus, Hitler, Lenin. Confuse नहीं हो रहा, जिस बच्चे ने क्लास ली है मेरी, सिंपल सा आंसर दे देगा, सेल्यूकस था। अशोक के राजा बनने के कितने वर्ष बाद कलिंग युद्ध हुआ था? अब यहाँ आप फंस जाओगे, ठीक है, क्योंकि मैंने अभी थोड़ा अलग क्वेश्चन डाला हुआ है, क्योंकि अभी थोड़ा जाना नहीं है कि अशोक कब से कब तक राज किया उसने, ये सारी चीजें डिटेल वाइज पढ़ेंगे, ठीक है। तो अशोक के राजा बनने के कितने वर्ष बाद कलिंग युद्ध हुआ था? राजा बने थे ये आपके <clears throat> दो सौ इकहत्तर ईसा पूर्व में, ठीक है, और आठ वर्ष पश्चात मतलब कि दो सौ तिरसठ में कलिंग युद्ध हुआ था, ठीक है। तो आठ वर्ष पश्चात ये आपके सामने युद्ध हुआ कलिंग का। शेरों के चित्र को कहां पर एक विशाल स्तंभ पर लगा गया था? वाराणसी, सारनाथ, उज्जैन, दिल्ली। तो इसका राइट आंसर हो जाता है सारनाथ। जिस बच्चे ने क्लास वही है। चंद्रगुप्त की किस शासक ने मौर्य शासन की स्थापना की सहायता की थी? अब यहाँ पर ध्यान से पढ़ो कि चंद्रगुप्त किस शासक ने मौर्य शासन की स्थापना में सहायता की थी? अशोक ने की थी? नहीं। कौटिल्य, कौटिल्य कौन है? वही चाणक्य, जैसे मैंने नाम भी बताया था। घनानंद नहीं, बाणभट्ट भी नहीं। तो Kautilya is the right answer, ठीक है। आशा करता हूँ सारी चीजें क्लियर होती चली होंगी, ठीक है। हाँ, इसी के साथ मेरी क्लास समाप्त होती है। आठ चैप्टर आपके हिस्ट्री के समाप्त हो चुके हैं और अभी तक जो भी मैंने पढ़ाया है आपको बहुत अच्छे रूप में समझ में आए होंगे, ठीक है। इसी के साथ मैं विदा लेना चाहता हूँ। मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करते रहो, अपने दोस्तों को बता दो कि GK की जंग, अमित सर के जंग जो कोर्स चल रहा है, ना किसी के, ना एक भी रुपए हैं इसके, ना कुछ भी नहीं है, फ्री ऑफ मेरा एक कोर्स है, ठीक है। ये मेरा BATCH है और सिर्फ ओनली ऑन यूट्यूब पर है, आपके लिए फ्री पढ़ो, ठीक है, चाहे वो हिस्ट्री हो, POLITY हो और आपकी GEOGRAPHY हो, ठीक है। तो इसी के साथ मैं विदा लेना चाहता हूँ। मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करते रहो मेरे भाई, ठीक है, मदद करते रहो, दिन पे दिन डे बाय डे मेरा कोर्स आगे चलता जा रहा है, ठीक है। नमस्ते।